कभी-कभी दुनिया में ऐसी घटनाएं हो जाती हैं, जो साइंस को भी सोचने के लिए विवश कर देती हैं। ऐसी अजब-गजब रहसे में घटनाएं, जिनको वेग्यानिक भी समझाने में काम्याब नहीं हो सके। ऐसा ही साइस से जुड़ी रहस्य में घटनाओं के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नमबर एक डेजावू आखिरकार ये हूता क्या है इसका अनभव आपने अपने जीवन में कभी न कभी तो किया होगा जब हम नई जगे किसी से मिलने या मूवी देखने जाते हैं तो ऐसा लगता है यहाँ पर हम पहले भी आचुके हैं ऐसा लगता है जैसे हम पहले भी इस जगा को देख चुके हैं वेग्यानिकों ने डेजावू को लेकर कई तरह की थेयरी सामने रखी लेकिन अभी तक इसके पीछे का रहस्य से परदा ने उठा अगर हम आध्यात्मिक मानेताओं की बात करें तो डेजावू को पूरो जनम की यादों के साथ देखा जाता है आपके इसमें क्या राय है? क्या कभी आपने वैसा अनभू किया है? तो कमेंट करके जरूर बताना क्या कभी आपने सुनाए मचलियों, मैंडकों, मकडियों, साफ केंचूओं की बारिश के बारे में? केंटिकी में सन 1860 में एक ऐसी रहस्य में बारिश हुई इस राज से अभी तक कोई परदा ने उठा सका वैग्यानिक बेहरान है इस घटना से आपके क्या विचारक? नमबर तीन, अंटाक्टिका में खून का गिरना अंटाक्टिका में टेलर, ग्लेशियर की मोहाने से वेस्ट लेक में गिरने वाला पानी खून जैसा दिखाई देता है इसमें आइरन ओक्साइड की अधिक्ता होने के कारण इस पानी का रंग खून जैसा दिखाई देता है नमबर चार, वाडू के जिल मिलाते किनारे मालदीव में समुदर के किनारे नीली रोशनी से जगमा आते हैं आखिर ऐसा क्यूं होता है? इस नीली रोशनी के पीछे का रहस्य समुदरी जीवों में है जिस तरह जुगनू चमकता है, उसी तरह ये जीव भी पानी के अंदर चमकते रहते हैं जिस वज़े से समुदर का किनारा नीली रोशनी भी खेरते हुए जगमा आता हुआ बहुती सुन्दर दिखता है दक्षनी भारत के एक जगा का नाम है कोडिने ये जगा जोड़वा बच्चों की वज़े से काफी ज़दा रहस्य से भरी पड़ी है यहाँ पर कई वैग्यानिक शोद गर चुके हैं पर कोई भी इस बात को समझ नहीं पाया कि आखिरकार यहाँ पर जड़वा बच्चे पैदा क्यों होते हैं 500 से ज़दा बच्चे ज़ड़वा हैं यहाँ पर आपको कौन सी रहस्ते में घटना सबसे ज़दा रहस्ते पूर्ण लगी वीडियो को लाइक शेयर भी कर देना साइस मिस्टीरियस यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलना